Hello everyone, welcome to Shweta Patwa's recipe. आज हम बनाएंगे sabudana के पापड़। आज हम कलरफुल sabudana के पापड़ बना रहे हैं और इसे हम बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे। यदि इस तरीके से आप पापड़ बनाते हैं तो बहुत ही फटाफट से आपके पापड़ बनकर तैयार हो जाएंगे। तो हमने यहाँ पर एक कप sabudana लिया है। अब sabudana में थोड़ा पानी डाल देते हैं और इसे अच्छी तरह से धो लेंगे और इसका पानी अलग कर देंगे। और अब हम इसमें फिर से पानी डालकर इसे एक बार और धो लेते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो जिस कप से हमने sabudana लिया था उसी कप से हम आधा कप पानी डालेंगे, यानी कि आप जितना sabudana लेते हैं उससे आधा कप पानी डालिएगा इसमें। तो sabudana अच्छी तरह से डूब चुके हैं और थोड़ा पानी ऊपर है, तो इतना ही पानी इसमें रखना है। और अब हम इसे ढककर तीन से चार घंटे के लिए छोड़ देंगे, या तो फिर आपको मॉर्निंग में जल्दी बनाना है तो फिर आप इसे रात में भी पानी में डालकर रख सकते हैं। और अब sabudana अच्छी तरह से भीग चुके हैं, तो इसे इस तरह से चम्मच से चला देते हैं जिससे कि sabudana अलग-अलग हो जाए। और अब हम इसमें डालेंगे नमक। तो ये एक चम्मच हम नमक डाल रहे हैं। यदि आप फलाहारी बनाते हैं यानी कि व्रत में खाने वाले, तो फिर इसमें सेंधा नमक डालिएगा। और अब हम इसे मिक्स कर देते हैं अच्छी तरह से। और अब हमने यहाँ पर तीन बाउल लिए हैं और ये फूड कलर लिया है, तो एक एक चुटकी फूड कलर इसमें निकाल लेते हैं। और अब हम इसमें एक एक चम्मच पानी डाल देंगे। आप चाहें तो लिक्विड फूड कलर का यूज़ भी कर सकते हैं। और अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा sabudana डाल देंगे। और अब sabudana को कलर के साथ मिक्स कर देंगे। तो यहाँ sabudana को कलर में हमने मिक्स कर दिया है। और अब हमने यहाँ ब्यूटी क्रीम के बॉक्स के केप लिए हैं, या तो फिर आप स्टील के प्लेट भी ले सकते हैं। sabudana के पापड़ बनाने वाली प्लेट स्टील की मार्केट में मिलती है, आप परचेस कर सकते हैं। और इन केप्स में भी पापड़ बहुत ही इजीली बन जाते हैं। तो इन्हें हम ऑयल से ग्रीस कर देंगे। अब हम sabudana को प्लेट में फिल कर देंगे। तो ये हम सेट करते हुए पापड़ बना रहे हैं अलग-अलग कलर से। आप अपने मनपसंद किसी भी कलर के पापड़ बनाइएगा, या तो फिर आपको कलर पसंद नहीं तो प्लेन पापड़ बनाइए। और ये सब कलर को हमने मिक्स कर दिया है, तो यह मल्टी कलर का पापड़ बनेगा इससे। तो देखिए ये मल्टी कलर भी देखने में कितना खूबसूरत लग रहा है। और यहाँ कुछ प्लेट्स को हमने फिल कर दिया है। और अब एक बर्तन लिया है, इसमें डाल देते हैं पानी।
और अब हमने यहाँ पर एक कॉटन का कपड़ा लिया है, तो कॉटन के कपड़े को गोल साइज में कट कर लिया है और जितना बड़ा बर्तन है उससे दो इंच एक्स्ट्रा रखा है कपड़े को। इस तरह से कपड़े को बर्तन पर रख देंगे। और अब हमने यहाँ पर एक कॉटन की डोर ली है, तो कपड़े को बर्तन से इस तरह से बांध देंगे। और अब कपड़े को नीचे से ऐसा थोड़ा खींच लेते हैं जिससे कि कपड़ा टाइट हो जाए। और अब हम बर्तन को गैस पर रख देंगे, गैस ऑन कर देंगे और पानी को उबलते तक गर्म होने देंगे। पानी को ढक देते हैं जिससे कि यह जल्दी से उबलने लगे। और अब पानी में बॉईल आ चुका है, देखिए ऊपर भाप भी आ रही है। और अब हम यहाँ साबूदाना वाली प्लेट्स रख देते हैं। अब हम इन्हें ढक देंगे और तीन मिनट तक हमें इन्हें पकाना है। गैस का फ्लेम हाई रखना है। सिर्फ तीन मिनट में ही यह पक जाते हैं। अब हम इसका ढक्कन हटा लेते हैं। तो देखिए यह ट्रांसपेरेंट हो चुके हैं, इसका मतलब है कि पापड़ अच्छी तरह से पक चुके हैं। और अब इस तरह से हम इन्हें निकाल लेते हैं। और अब हमने एक प्लास्टिक सीट ली है, तो उसमें इस तरह से पापड़ निकाल लेंगे। तो देखिए पापड़ कितने इजीली निकल रहे हैं। और यहाँ कुछ पापड़ हमारे बन चुके हैं और अब हम सारे पापड़ बना लेते हैं। और अब ये हमारे पापड़ बन चुके हैं पूरे और इन्हें हम दो से तीन दिन तक धूप में सुखा लेंगे। और अब सिर्फ तीन दिन में ही ये हमारे पापड़ सूख कर तैयार हो चुके हैं। अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। तो गैस में तेल को हमने गरम कर लिया है और देखिए पापड़ फ्राई करने के बाद कितना बड़ा साइज़ का हो चुका है। अब एक मल्टी कलर वाले पापड़ को फ्राई करते हैं। तो देखिए मल्टी कलर वाला पापड़ भी फ्राई करने के बाद कितना खूबसूरत लग रहा है। I hope कि आपको आज की हमारी यह साबूदाना के पापड़ की रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर करें। मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ। Thank you.